हेलो फ्रेंड्स तो स्वागत है आपका मेरे किचन में एक नई वीडियो के साथ। तो आज हम बनाने वाले हैं chocolate Pudding की रेसिपी। तो आइए इसे बनाना शुरू कर देते हैं। तो इसके लिए मैंने यहाँ पे एक कप गाय का दूध ले लिया है। अब हम गैस पर एक पैन रखेंगे और पैन में इस दूध को ऐड करेंगे। साथ में इसमें हम एक छोटा कप शुगर ऐड करेंगे और दोनों चीज़ों को अच्छे से मिलाकर हमें इसे सिर्फ बॉईल आने तक ही पका लेना है। तो यहाँ पे इसे बॉईल आ चुका है। अब हम गैस की फ्लेम को बंद करें और आगे की प्रोसेस करेंगे। तो यहाँ पे मैंने एक फिर से आधा कप दूध ले लिया है और उसमें एक कप कॉर्नफ्लोर डालेंगे और इसे अच्छे से मिलाएँगे। कॉर्नफ्लोर बहुत जल्दी मिक्स हो जाता है, आप देख सकते हो यहाँ पे कॉर्नफ्लोर मिक्स हो गया है। अब हम दो टेबलस्पून कोको पाउडर को ऐड करेंगे और इसे भी अच्छे से दूध में मिक्स करेंगे। ध्यान रखें एक भी इसमें गांठ नहीं रहनी चाहिए। तो यहाँ पे कॉर्नफ्लोर और कोको पाउडर अच्छे से मिक्स हो गया है। अब हम इसे दूध में ऐड करेंगे। तो यहाँ पे फिर से हमें गैस ऑन कर लेना है और गैस की फ्लेम लो रखनी है। और ये जो हमने बैटर बनाया था वो हम अब हम दूध में डालेंगे और फटाफट से इसे हमें मिक्स कर लेना है ताकि इसमें कुछ गाढ़ ना बन जाए। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं ये धीरे धीरे से गाढ़ा होने लग जाएगा। तो गैस की फ्लेम हमें यहाँ पे लो ही रखनी है। आप देख सकते हैं पाँच मिनट के अंदर ही ये गाढ़ा हो चुका है। अब फटाफट से एक प्लेट में हम इसे सेट होने के लिए निकालेंगे। तो यहाँ पे मैंने इसे निकाल लिया है और अच्छे से इस टैप करेंगे तो यहाँ पे ये अच्छे से सेट हो चुका है। अब हम इसे फ्रिज में रखेंगे। तो आप इसे ज़्यादा फ्रिज में रखने की ज़रूरत नहीं है, ये कुछ देर बाद ही सेट होने लगता है। तो यहाँ पे मैंने सिर्फ आधा घंटा इसे फ्रीजर में रख दिया था। ये अच्छे से सेट हो चुका है और इसने बर्तन को भी छोड़ दिया है। अब हम इसे एक प्लेट में इसे ऐसे टैप करके निकालेंगे तो ये बहुत जल्दी निकल जाता है। आप देख सकते हैं कितना अच्छा लग रहा है। तो अब हम इसे ऊपर से थोड़ा सा कोको पाउडर डालेंगे ताकि ये दिखने में और भी बढ़िया लगे। तो यहाँ पे कोको पाउडर डाल लिया है। तो आज की जो रेसिपी हमारी बनकर तैयार हो चुकी है। दिखने में बहुत ही सुंदर लगती है और खाने में भी बहुत ही स्वादिष्ट लगती है। आप इसे ज़रूर ट्राई कीजिएगा। बच्चे बड़ों सबको ये पसंद आने वाली रेसिपी है और बहुत ही कम Ingredients से बनने वाली है, जो अक्सर हमारे घर में रहते हैं उसी से ये बनने वाली है। तो रेसिपी अच्छी लगे तो लाइक शेयर ज़रूर कर लेना। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब के लिए बाय बाय।